टॉपिक हमारा शुरू हो रहा है एंजाइम्स। एंजाइम्स। अच्छा, एंजाइम के लिए कुछ नाम मैंने आपको बताया था, याद आ रहा है क्या बच्चों? कुछ एंजाइम के लिए मैंने नाम बताया था आपको। हाँ, क्या कहा था इनको? हाँ, मामू कहा था कि भाई ये ट्रैफिक पुलिसमैन है सेल के। हमारी रिएक्शन जो चल रही है उनके ट्रैफिक पुलिसमैन का नाम क्या है? एंजाइम, मामू कहा जाता है। तो मामू ऑफ द रिएक्शन, मामू ऑफ रिएक्शन, ये रिएक्शन के मामू हैं, ये रिएक्शन को कंट्रोल करने का काम करते हैं, मामू ऑफ रिएक्शन। अच्छा, अब जरा थोड़ा सा हम रिपीट करते हैं जो पुराना टॉपिक मैंने आपको पढ़ाया था। अब मुझे बताओगे सब लोग, हमारी बॉडी के अंदर कितनी रिएक्शंस चल रही हैं? बॉडी में कितनी रिएक्शंस चल रही हैं? हजारों। बहुत बढ़िया। कौन सी ऐसी रिएक्शन है जो बिना एंजाइम के हो सकती है? कोई भी ऐसी रिएक्शन नहीं है जो बिना एंजाइम के हो सकती है। एकदम क्लियर है सभी को? अच्छा, तो जब कोई भी रिएक्शन बिना एंजाइम के नहीं हो सकती है, हर एक रिएक्शन के लिए एंजाइम चाहिए। और ये एंजाइम बने किससे हैं, ये भी मैंने आपको पढ़ाया था। एंजाइम किससे बने हैं? एंजाइम एक्चुअली प्रोटीन है। क्या सारे एंजाइम प्रोटीन से ही बने होते हैं? क्या सारे एंजाइम प्रोटीन से बने हैं? नहीं, सारे एंजाइम प्रोटीन से नहीं बने। सुनिएगा ध्यान से, देखिए क्या लिख रहे हैं। लिख रहे हैं almost all enzymes are proteins. अरे लगभग सारे एंजाइम प्रोटीन है, लगभग सारे, लेकिन सारे नहीं है, लगभग है, क्योंकि कुछ ऐसे भी एंजाइम हैं जो प्रोटीन से नहीं बने हैं, वो आरएनए से बने हुए हैं। तो कुछ ऐसे भी एंजाइम हैं, some enzyme, some enzymes are made up of, some enzyme are made up of nucleic acid, nucleic acid, nucleic acid या फिर आरएनए। जैसे कि एग्जाम्पल है राइबोजाइम। कौन सा एग्जाम्पल? राइबोजाइम। राइबोजाइम, देखो जाइम कहां से आया है? एंजाइम से। और राइबो कहां से आया? राइबो न्यूक्लिक एसिड मतलब आरएनए से। तो आरएनए एंजाइम को क्या कहते हैं? राइबोजाइम के नाम से जानते हैं। तो नॉर्मली कोई भी एंजाइम प्रोटीन से ही बना होता है, लेकिन कुछ ऐसे एंजाइम हैं जो आरएनए से बने हैं, उनको हम लोग क्या कहते हैं? राइबोजाइम कहते हैं। तो राइबोजाइम एक नॉन प्रोटीन एंजाइम, लिख दूं क्या यहां पर? राइबोजाइम एक नॉन प्रोटीन एंजाइम है। This is non protein enzyme.
नॉन प्रोटीन एंजाइम। अगर ये राइबोजाइम एक्सेप्शन ना होता तो हम कह सकते थे ऑल एंजाइम्स आर प्रोटीन्स, लेकिन अगर ये राइबोजाइम हमारे पास है, मौजूद है, तो इसीलिए हम कहते हैं ऑलमोस्ट। इसीलिए ये वर्ड हम यूज कर रहे हैं कि almost all enzymes are proteins. अब एक्सेप्शन हम छोड़ देंगे अभी फिलहाल राइबोजाइम को, हम नॉर्मल एंजाइम के बारे में पढ़ेंगे। तो नॉर्मली एंजाइम किससे, अब अगर ऐसे पूछूं आपसे कि नॉर्मली एंजाइम किस चीज से बने, तो आप क्या कहोगे? नॉर्मली एंजाइम किस चीज से बने बेटा? प्रोटीन से। और अगर एंजाइम प्रोटीन से बने हुए हैं तो इसका मतलब ये हो गया कि बताओ मुझे, अगर नॉर्मल एंजाइम प्रोटीन से बना हुआ है, ठीक है, अगर एंजाइम प्रोटीन से बने हुए हैं और प्रोटीन में आप जानते हो प्राइमरी स्ट्रक्चर है, सेकेंडरी स्ट्रक्चर है, टर्सरी स्ट्रक्चर है, तो बताओ एंजाइम में कौन सा स्ट्रक्चर होगा? एंजाइम में कौन सा स्ट्रक्चर होगा? एंजाइम में तीनों स्ट्रक्चर होंगे। अच्छा, प्राइमरी स्ट्रक्चर का मतलब क्या था? प्राइमरी स्ट्रक्चर का मतलब क्या था? एक मैंने कहा था कि लाइन के फॉर्म में या थ्रेड के फॉर्म में इमेजिन करोगे, याद आ रहा है? और वो सेकेंडरी स्ट्रक्चर कैसा था? हेलिक्स के फॉर्म में या सीट के फॉर्म में आपको बताया गया था। और टर्सरी स्ट्रक्चर बताओ कैसा था? टर्सरी स्ट्रक्चर नाम क्या था उसका टर्सरी वाले का? हाँ yes, hollow woollen ball like structure. ठीक है, अब जरा मैं फिगर बनाऊंगा, बताइएगा। ये एंजाइम का कौन सा स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है? टर्सरी। ये कौन सा स्ट्रक्चर है? Tertiary structure. ये एंजाइम का टर्सरी स्ट्रक्चर आपको दिखाया गया बेटा, ठीक है, ये टर्सरी स्ट्रक्चर है एंजाइम का। तो अब अगर मैंने टर्सरी स्ट्रक्चर दिखाया है और आपसे मैं सवाल पूछूं कि बेटा एंजाइम में प्राइमरी स्ट्रक्चर होता है, सेकेंडरी होता है, टर्सरी, तो आप क्या बोलोगे? एंजाइम में कौन सा स्ट्रक्चर होगा, प्राइमरी, सेकेंडरी या टर्सरी? तीनों होंगे, क्योंकि मैंने आपको तरीका बताया था कि प्राइमरी से सेकेंडरी बनेगा, सेकेंडरी से टर्सरी बनेगा। तो अगर एंजाइम में टर्सरी स्ट्रक्चर है तो इसका मतलब ये अंडरस्टूड है कि इसमें प्राइमरी और सेकेंडरी स्ट्रक्चर तो होगा ही। क्या बात सबको क्लियर हुई? तो किसी प्रोटीन की तरह एंजाइम के पास भी प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी स्ट्रक्चर, और टर्सरी स्ट्रक्चर आपके सामने बना हुआ है जिसको हम लोग कहते हैं hollow woollen ball like structure. और इस स्ट्रक्चर में, इस स्ट्रक्चर में जगह जगह पर आपको कुछ दरार या खांच नजर आ रही है। देखो जगह जगह पर आपको कुछ दरारें या खांच नजर आ रही है, एकदम गोल नहीं है ये। ये देखो, इसे हम लोग कहते हैं क्रेविस। क्या कहते हैं? क्रेविस। क्रेविस को ऐसे मतलब होता है दरार या खांच, ठीक, क्रेविस या पॉकेट, क्रेविस या पॉकेट। तो एक एंजाइम के टर्सरी स्ट्रक्चर में बहुत सारी क्रेविसेस या पॉकेट पाई जाती है। सब क्या है? क्रेविसेस एंड पॉकेट। इन्हीं में से एक ऐसी पॉकेट होती है जिस पॉकेट को हम लोग कहते हैं एक्टिव साइट। जैसे ये वाली जो पॉकेट है, इस पॉकेट को हम लोग कह रहे हैं एक्टिव साइट, ठीक। इस पॉकेट का नाम क्या है? Active site. अब सर ये एक्टिव साइट क्या है? हम लोग जब रिएक्शन लिखते हैं तो कुछ इस तरीके से दिखाते हैं कि substrate is converted into product with the help of enzyme. कुछ ऐसे रिएक्शन हम लोग दिखाते हैं नॉर्मली, इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं कि सबस्ट्रेट को प्रोडक्ट में चेंज करने का काम एंजाइम करता है। सबस्ट्रेट से प्रोडक्ट का बदलना एक रिएक्शन है और बॉडी में कोई भी रिएक्शन बिना एंजाइम के हो नहीं सकती है। तो एंजाइम यहां दिखा दिया गया कि सबस्ट्रेट से प्रोडक्ट एंजाइम की मदद से बन गया। लेकिन अब ये जो एंजाइम है सबस्ट्रेट को प्रोडक्ट में चेंज कैसे करता है, तो उसका रीजन इस फिगर में है। यहां पर एक्चुअली जो एक्टिव साइट है, एक्टिव साइट वो जगह है, ये वो जगह है जहां पर सबस्ट्रेट आके बाइंड कर जाता है। ये देखो, एक्टिव साइट उस जगह का नाम है, उस क्रेविस का नाम है, एक्टिव साइट उस पॉकेट का नाम है जहां पर सबस्ट्रेट बाइंडिंग करता है। और सबस्ट्रेट के बाइंड करने के बाद में जो एंजाइम है ये इस सबस्ट्रेट को प्रोडक्ट में चेंज करता है। कैसे वो हम लोग आगे इसी चैप्टर में सीखेंगे। तो क्या हर क्रेविस एक्टिव साइट है? एंजाइम में बहुत सारी क्रेविसेस हैं, क्या हर क्रेविस एक्टिव साइट है? नहीं। इनमें से एक पर्टिकुलर जो क्रेविस है उसको हम लोग एक्टिव साइट कहते हैं, और एक्टिव साइट वो जगह है जहां पर सबस्ट्रेट बाइंड करता है। एक बच्चे ने लिखा है सबस्ट्रेट बाइंडिंग साइट, बिल्कुल सही है। ये वो जगह जहां पर सबस्ट्रेट बाइंड करता है और एंजाइम उस सबस्ट्रेट को प्रोडक्ट में चेंज कर देता है। कहते हैं सबको समझ में आ रहा है? जो एक्टिव साइट है ये एक ऐसी क्रेविस है जहां पर सबस्ट्रेट फिट हो जाता है और फिर एंजाइम उसे प्रोडक्ट में चेंज कर देता है। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। अच्छा, जैसे हम लोग एंजाइम के बारे में पढ़ते हैं, एंजाइम्स, एंजाइम को हम लोग कहते हैं बायोलॉजिकल कैटलिस्ट। बायो का मतलब लिविंग, क्योंकि एंजाइम हमारी बॉडी के अंदर लिविंग की बॉडी में काम करते हैं, इसलिए इनको कहते हैं बायोलॉजिकल कैटलिस्ट, बायोलॉजिकल कैटलिस्ट। और अगर आप इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में जाओ तो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में होते हैं इनऑर्गेनिक कैटलिस्ट। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में इनऑर्गेनिक कैटलिस्ट होते हैं। काम दोनों का एक जैसा है, दोनों ही रिएक्शंस को कैटलाइज करते हैं, दोनों ही रिएक्शन के रेट को बढ़ाने का काम करते हैं, लेकिन दोनों में अंतर है। जो बायोलॉजिकल कैटलिस्ट हैं और जो इनऑर्गेनिक कैटलिस्ट होते हैं, दोनों में डिफरेंस होता है, दोनों में अंतर होता है। ये बात आप जानते हो, दोनों में डिफरेंस है, दोनों में अंतर पाया जाएगा। ठीक है, क्या क्या अंतर होंगे देखो, क्या क्या अंतर यहां पर हो सकते हैं। पहला डिफरेंस, जो एंजाइम होते हैं, enzyme get damaged, get damaged, damage को कहते हैं डिनेचर्ड। डिनेचर्ड, डिनेचर होने का मतलब बेटा यह है कि जो टर्सरी स्ट्रक्चर है ये बिगड़ जाए, और टर्सरी स्ट्रक्चर अगर बिगड़ जाएगा तो सेकेंडरी बनेगा और सेकेंडरी से प्राइमरी बन जाएगा, और प्राइमरी स्ट्रक्चर में कोई एक्टिव साइट नहीं होंगी, और एक्टिव साइट नहीं होंगी तो सबस्ट्रेट बाइंड नहीं करेगा, एंजाइम उसको प्रोडक्ट में चेंज नहीं कर पाएगा। यानी कोई भी एंजाइम अपना काम तभी कर पाएगा जब वो किस फॉर्म में हो, टर्सरी फॉर्म में हो। और आप याद करिए, एक लाइन मैंने आपको बताई थी प्रोटीन का स्ट्रक्चर पढ़ाते समय टर्सरी फॉर्म में, कि tertiary structure is absolutely necessary for the many biological activities of the protein. तो प्रोटीन के काम करने के लिए उसका टर्सरी फॉर्म में होना जरूरी है। तो एंजाइम का अगर टर्सरी स्ट्रक्चर बिगड़ गया तो इसी को कहते हैं डिनेचुरेशन। एंजाइम डैमेज हो गया तो enzyme get damage at high temperature and pressure. लेकिन अगर हम इनऑर्गेनिक कैटलिस्ट की बात करते हैं तो inorganic catalyst remain active, remain active at high temperature and pressure.
तो एंजाइम हाई टेम्परेचर और प्रेशर पर डैमेज हो जाते हैं, डिनेचर हो जाते हैं, अपना काम नहीं कर पाते हैं। लेकिन जो इनऑर्गेनिक कैटलिस्ट हैं ये हाई टेम्परेचर और प्रेशर पे अपना काम करते रहते हैं। इन दोनों में और भी कई सारे अंतर हैं, इन दोनों में और भी कई सारे अंतर हैं, मतलब एंजाइम में और जो इनऑर्गेनिक कैटलिस्ट हैं इनमें और भी कई सारे अंतर हैं। लेकिन यहाँ पर ये डिफरेंस जानना बहुत ज्यादा जरूरी है आपको, जो डिफरेंस यहाँ पर दिया गया डिफरेंस जानना बहुत जरूरी है। लेकिन एक चीज और जान लीजिए कि biology is the science of exception, biology अपवादों का विज्ञान है। तो कुछ ऐसे एंजाइम भी यहां पर क्या करें कि एंजाइम हाई टेम्परेचर प्रेशर पे डैमेज हो जाते हैं, लेकिन अब लेकिन आ गया तो कुछ ना कुछ ऐसी बात होगी जो एक्सेप्शन के फॉर्म में आपको याद करनी है। तो एनसीईआरटी कहता है लेकिन जो एंजाइम हमें मिलते हैं थर्मोफिलिक ऑर्गेनिज्म से, थर्मोफिलिक, कुछ आपको याद आ रहा है लाइपोफिलिक, लाइपोफोबिक, हाइड्रोफिलिक, हाइड्रोफोबिक याद आ रहा है? जब आपने वो लिपिड पढ़ा था तो लिपिड में हेड जो था वो हाइड्रोफिलिक था, टेल हाइड्रोफोबिक थे, यस, सेल मेम्ब्रेन में। तो थर्मोफिलिक, थर्मो का मतलब टेम्परेचर और लव, फिलिक का मतलब लविंग, जिसको टेम्परेचर से प्यार हो। तो थर्मोफिलिक ऑर्गेनिज्म, थर्मोफिलिक ऑर्गेनिज्म, जो थर्मोफिलिक ऑर्गेनिज्म होते हैं बेटा ये रहते हैं करीब 100 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर। थर्मोफिलिक ऑर्गेनिज्म करीब 100 डिग्री सेल्सियस, इमेजिन कर सकते हो आप, 100 डिग्री उबलता हुआ पानी है, उबलते हुए पानी में आप अपनी उंगली नहीं डालते हैं और उबलते हुए पानी में बहुत सारे बैक्टीरिया रहते हैं, सरवाइव करते हैं, एकदम बॉइलिंग वाटर है, है ना, उबल रहा है एकदम पानी, और उस उबलते हुए पानी के अंदर बहुत सारे बैक्टीरिया रहते। कोई बताएगा इसका नाम जो यहां पे रहता है उसका नाम कोई बताएगा मुझे थर्मोफिलिक ऑर्गेनिज्म का? हाँ, एक बैक्टीरिया है जिसका नाम है थर्मस एक्वेटिकस। बैक्टीरिया का नाम क्या है? Thermus aquaticus, Thermus aquaticus. और जैसा कि आपको आफ्ताब सर ने पढ़ाया भी होगा कि जो थर्मस है ये जीनस है और एक्वेटिकस एक स्पीसीज या स्पेसिफिक एपिथेट है।
तो थर्मस एक्वेटिकस नाम का जो बैक्टीरिया, हाँ आर्की बैक्टीरिया भी पाए जाते हैं ऐसे हैबिटेट में। तो थर्मस एक्वेटिकस नाम का जो बैक्टीरिया है ये उस पानी के अंदर पाया जाता है जहां पे टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस या उससे ज्यादा होता है। और अगर ये बैक्टीरिया, इमेजिन करो आप केवल कि ये बैक्टीरिया अगर 100 डिग्री सेल्सियस में जिंदा है, जिंदा है तो रिएक्शन चल रही होंगी, कंफर्म, जिंदा है तो रिएक्शन चल रही होंगी, रिएक्शन चल रही होंगी और रिएक्शन चल रही है लिविंग में, तो कोई भी रिएक्शन बिना एंजाइम के नहीं चल सकती, मतलब एंजाइम भी काम कर रहे होंगे, मतलब 100 डिग्री पे एंजाइम काम कर रहे हैं। मतलब नॉर्मली हमारी बॉडी के एंजाइम तो हाई टेम्परेचर और प्रेशर पर डिनेचर्ड हो जाते हैं। मतलब अगर मैं यहां पर टेम्परेचर आपको लिख के बताऊं, टेम्परेचर अगर मैं वैल्यू लिख के बताऊं तो यहां पर मैं कह सकता हूं कि मोर देन 40 डिग्री सेल्सियस, जैसी टेम्परेचर 40 डिग्री सेल्सियस के ऊपर जाएगा एंजाइम बेकार, डिनेचर्ड हो गए, टर्सरी स्ट्रक्चर बिगड़ गया। लेकिन अगर हम थर्मस एक्वेटिकस की बात करें तो इसके जो एंजाइम है, सोचो उबलते हुए पानी में अगर ये है तो इसका मतलब इसके एंजाइम काम कर रहे हैं। तो इन एंजाइम के अंदर डिनेचुरेशन नहीं होता, इनके अंदर थर्मल स्टेबिलिटी पाई जाती है, ये एंजाइम डिनेचर नहीं होते हैं। तो थर्मस, ये जो थर्मोफिलिक ऑर्गेनिज्म है, इनसे जो एंजाइम मिलते हैं उनमें थर्मल स्टेबिलिटी होती है, थर्मल स्टेबिलिटी, थर्मल स्टेबिलिटी। और ये एंजाइम वर्क करते हैं 80-90 डिग्री सेल्सियस पर आराम से। जैसे ये जो थर्मस एक्वेटिकस है ये बैक्टीरिया है और इस बैक्टीरिया के अंदर एक एंजाइम होता है, कोई बताएगा कौन सा एंजाइम? इस बैक्टीरिया से एक एंजाइम मिलता है, उसका नाम है टैग पॉलीमरेज। इसको हम लोग यूज भी करेंगे आगे, है ना। तो इस एंजाइम का नाम है टैग पॉलीमरेज, टैग पॉलीमरेज। ये टैग पॉलीमरेज क्या है? एंजाइम। टैग पॉलीमरेज एक एंजाइम है और टैग पॉलीमरेज का जो नाम है वो देखो कहां से आया है। टैग पॉलीमरेज का जो नाम है बेटा वो देखो, टैग में टी कहां से आया होगा? थर्मस से, और एक्यू कहां आया होगा? एक्वेटिकस से। ऐसे भी थोड़ा समझ लो। तो टैग पॉलीमरेज एंजाइम जो है ये ये एंजाइम 80 से 90 डिग्री सेल्सियस पर आसानी से काम करता है। यस, अजय ने कहा यूज्ड इन पीसीआर। ये जो टैग पॉलीमरेज एंजाइम है इसको हम पीसीआर में यूज करेंगे, यूज्ड In PCR, polymerase chain reaction, जब हम लोग पढ़ेंगे बायोटेक। अगली यूनिट जेनेटिक्स एंड एवोल्यूशन, उसकी अगली यूनिट बायोटेक पढ़ेंगे। तो पॉलीमरेज चेन रिएक्शन के अंदर हम लोग डिटेल में इस एंजाइम के बारे में, इसके काम के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। चलो ठीक है, तो क्या समझ में आया कि नॉर्मली अगर हम एंजाइम की बात करें तो नॉर्मल एंजाइम 40 डिग्री के ऊपर डिनेचर हो जाते हैं, बेकार हो जाते हैं, डैमेज हो जाते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम उन बैक्टीरिया की बात करें जो पाए जाते हैं बहुत ही गर्म जगहों पर।